अभी इंजक्टर ये पूरे सीज हुए पड़े है निकलना रहा है मैंने भतेरा कोशिस किया जितना गुमा के निकालने का लेकिन एक चीज का ध्यान रखना होगा अभी आप देख सकते हैं न ये पॉइंट ये पॉइंट ये सारे सामने है लेकिन मैं इसे चावी से ऐसे घुमाने की थोड़ा सा कोशिस किया आपको लाइब दिखाए भी देता हूँ ये देखो पूरा जाम है ये इधर भी और इधर भी दोनों तरफ मैंने कोशिस किया नहीं नहीं घुम रहा है लेकिन क्या इसको ज़्यादा कोशिस करना है नहीं ज़्यादा कोशिस करते ही मामला खराब हो जाएगा मैं दिखा रहा हूँ आपको क्या खराब होगा ये देखो कैसे टेड़ा हो गया नहीं पीन सामने से बड़ा टाइम लेता है कभी कभी यार ये ऐसा किसे पीन अंदर का घूम गया अब यह किसी कामका नहीं है इन्जख्टर यहां सटेकों यहां से सेंटर आ रहा है यह पीन घूम गया यह से ही पीन यह घूम जाते हैं इनके चारूं के यदि हम लोग ज़़ादा वह करेंगे दिख्कत करेंगे CHAR INJ Psychology तरह भूम जाते हैं पीन और फिर हो जाता है इंजेक्टर डेट गाई यह घूमने की वज़ा से पर इसका नहीं किसी और गाड़ी का बड़ी कोशिष करा फिर यहां से घूम जाता है अंदर से अंधर से गूम जाती है इसकी इसको पूलर से निकलना पड़ेगा और मेरे पूलर यह देखो यह बोल्ट देख रहा है कैसे मैंने नट को बेल्डिंग करा रखा है अब एल टामी जो होती है वो टामी है इसमें ज्यादा खर्चा नहीं है मैं बता रहा हूं ज्यादा यह आपका वील बैरिंग जो अब इसमें करते हैं हुंडा सीटी EUC rv का उसका वील बैरिंग यह सेंट्रों का वील बैरिंग है इसमें बैलिंग कर दी यह देखो वैगनार का क्रेंग की पुल्ली है तो टामी बैल्डिंग करा दी अभी देखलो यह देशी इसी जुगाड हो गया बहुत पहले बनवाया था मैंने अब तो खेर यूटूब पे आ गया है तो थोड़ा सब ऐसे हो गया है लेकिन पहले वाला हिसाफ था यह देखो अभी इसमें कसेंगे ठीक है लो हम देंगे इसको छोट मारेंगे ना तो नीचे का हेड का फेस न इसको ताइड का रचला साथ आड़ पकड़ो है पांस में लेगा पपली को कैसा दीखेगा कि इतना हाड है देखो देख रहा हो ना यह तो जो देख रहा हो तीन किलो का माल है इतना जाम था है तब जाके निकला है पूलर सेन भणना तो यह खराब हो जाता है इंजक्टर ठीक है ऐसे करके एक दो तीन यह तीन और निकालने के ठीक है